हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे। तो ये रहा हमारा बेटू, इसकी थोड़ी आज तबीयत ख़राब है। और मैं एक चीज़ बताने वाली हूँ कि आजकल मौसम थोड़ा गड़बड़ चल रहा है, इंसानों के लिए भी, जानवरों के लिए भी, पक्षियों के लिए भी। तो आप लोग पैरेटों को जिसके जिसके घर में है तो ठंडी चीज़ ना दें प्लीज़, क्योंकि ये मेरे साथ भी हुआ है। मेरा Mitthu आज कुछ ज़्यादा ठीक नहीं है क्योंकि मैं ठंडी चीज़ इसे दे दी हूँ। और इसे आप नॉर्मल टेम्परेचर में ही रखें। अब ठंड बढ़ गई है, ना तो एसी में रखें और ना ज़्यादा कूलर में रखें, नहीं तो कुछ भी हो सकता है। फिर आप नहीं कहिएगा कि हम बताए नहीं, क्योंकि ये बहुत ख़ास और बहुत ज़रूरी जानकारी है जिसके जिसके पास ये है। तो क्या है कि जैसे आजकल खीरा हो गया, बिही हो गई और फ्रिज में रखी चीज़ें तो बिल्कुल भी ना निकाल के नहीं दें, नहीं तो ऐसा होगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका Mitthu बीमार है या नहीं है, और ऐसे ही देखते देखते कुछ भी हो सकता है। तो प्लीज़ आप ये गलती ना करें और ठंडी चीज़ ना दें और रूम टेम्परेचर में ही इन्हें छोड़ें। ना तो फ्रिज वो एसी चलाएं, ना तो कूलर चलाएं, नहीं तो बीमार हो सकता है आपका पैरेट। मेरा तो अभी हम ठीक कर रहे हैं इसे, आज कुछ भी नहीं ठंडी चीज़ दी अभी तक। ये सो रहा था इस रजाई में, देख सकते हैं रजाई के बाहर अभी बेटू आया। बेटू कैसा फील कर रहे हो?
हाँ?
अच्छा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है? आप बोल दो कि कोई भी ठंडी चीज़ नहीं खाइएगा, नहीं तो मेरे जैसे तबीयत ख़राब हो जाएगी। और हमारे जानकार के यहाँ एक जो हमारे मतलब रिश्तेदार नहीं थे, हमारे रिलेटिव ऐसे ही कोई दूर के थे, उनके यहाँ भी था। और यही सीज़न में उनके यहाँ बहुत सारे खीरे फल रहे थे। उनके बच्चे तोड़ तोड़ के जब देखो तब उनके पास उसके पास खीरे रख देते थे। और एक दिन ऐसा हुआ कि सुबह Mitthu उनको, उनका Mitthu मतलब सही सलामत मिला ही नहीं उनको। तो प्लीज़ ठंडी चीज़ें ना दें, ये तो फ्रिज की चीज़ें ना दें ठंडी, ये तो वैसे भी ठंडी जैसे खीरा भी नींबू, ये सब चीज़ें मत दें उसको। क्या होता है कि ये बाहर होते हैं ना तो ये अपने हिसाब से चीज़ें खाते हैं जो इन्हें सूट करती हैं पेड़ से। ऐसा नहीं है कि कुछ फरा है और ये कुछ भी खा जाएं, जो इनके लिए सही होता है, इनके सेहत के लिए वही खाते हैं। तो मेरी जानकारी आप सबके लिए अच्छी होगी, अच्छी होगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। बेटू कुछ बोल दो, कुछ बोल दो। सीताराम। तो बेटू को देख लीजिए आप, थोड़ी इसकी तबीयत ठीक नहीं, नहीं इतने टाइम तो ये चहल पहल मचाने वाला पक्षी है। लुल्लू।